8th में आज हम करेंगे Exercise 4.3। यहाँ पर Exercise 4.3 है construct a triangle when its two adjacent sides and three angles are known. कि त्रिभुज की रचना करना जब इसके दो आसन्न भुजाएँ और तीन कोण दिए हों या ज्ञात हों। यहाँ पर मैंने आपको इससे पहले करा था, मैं आपको कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्रायंगल यानी त्रिभुजों की रचना करना, मैंने आपको त्रिभुजों की रचना से संबंधित Exercise 4.1 और 4.2 करवाए थे। Exercise 4.1 में कौन सा, कौन से त्रिभुज थे जिसमें चारों भुजाएँ और एक डायगोनल दिया हो। Exercise 4.2 में जिसमें तीन भुजाएँ और एक तीन भुजाएँ और दो विकर्ण दिए हों, जबकि ये कौन सा वाला है जिसमें क्या हो, construct a triangle when its two adjacent side, दो आसन्न भुजाएँ एंड थ्री एंगल्स और तीन कोण आर नाउन ज्ञात हों। माना दो अजेस, दो आसन्न कोण, दो आसन्न भुजाएँ, टू एडजेसेंट साइड्स, दो आसन्न भुजाएँ and three angles are known, तीन कोण ज्ञात हों। तो यहाँ पर हम ट्रायंगल कौन सा करेंगे जिसमें दो आसन्न भुजाएँ दे रखी हों और तीन कोण भी क्या दिए हुए हों। मैंने आपको कहा दो आसन्न भुजाएँ और तीन कोण कितने हुए, पूरे पाँच तत्व हो गए, पाँच, फाइव एलिमेंट्स हैं जिसमें दो, आ, दो आसन्न भुजाएँ हैं और तीन कोण दिए हैं, तीन दो पाँच, पूरे फाइव एलिमेंट्स हैं। मैंने आपको ये भी कहा था कि जो कोई भी किसी भी ट्रायंगल का जो कंस्ट्रक्शन करना हो हमको उसमें से जो दस एलिमेंट्स में से कम से कम पाँच एलिमेंट्स का ज्ञान होना जरूरी है। माना पाँच एलिमेंट्स दिए होने चाहिए प्रश्न में। जब दस में से पाँच एलिमेंट्स कम से कम प्रश्न में दिए हों हम तब जो है चतुर्भुज की रचना कर सकते हैं। तो हमने पहला पढ़ा था Exercise 4.1 में, वो क्या था, चार भुजाएँ एक विकर्ण, ये भी पाँच एलिमेंट्स हो गए। 4.2 में तीन भुजाएँ दो विकर्ण, वो भी पाँच एलिमेंट हो गए। और इसमें क्या है, दो आसन्न भुजाएँ हैं और तीन क्या है कोण है, दो भुजाएँ तीन कोण, ये भी पूरे फाइव एलिमेंट्स हो गए। तो हम सीधा Exercise 4.3 करेंगे। Exercise 4.3 का क्वेश्चन नंबर 1 देखिए किताब में, क्वेश्चन नंबर 1 है 4.3 Exercise में कि क्वाड्रेटल्स एम ओ आर ई, क्वाड्रेटल्स मोर, चतुर्भुज मोर है जिसमें M O six centimetre, O R four point five centimetre, angle M sixty degree, angle O one hundred five degree and angle R one hundred five degree है। तो Exercise 4.1 question number 3 M O R E में जो आपने अपने किताब में पढ़ा, M O six centimetre, O R four point five centimetre, angle M sixty degree, angle O one hundred five degree and angle R one hundred five degree. यहाँ पर दो भुजाएँ हैं, एम ओ और ओ आर, दो भुजाएँ हैं, जबकि कोण तीन कोण हैं, कोण एम, कोण ओ और कोण आर। तो हम इसको बनाने के लिए मैंने आपको कई बार कहा है, हम पहले क्या करते हैं, रफ डायग्राम बनाते हैं। हर किसी प्रकार के चतुर्भुज में आपको पहले रफ डायग्राम बनाना होगा, तो हम उसको क्या करेंगे, फिर करेंगे। तो यहाँ पर एम ओ आर ई है, तो हम यहाँ पर एक एम ओ आर ई बनाएँगे, क्वाड्रेटल्स एम ओ आर ई, नाम इसका क्या है, एम ओ आर ई। तो हम भुजा लिखेंगे कितना, एम ओ लिखा हुआ है सिक्स एम ओ लिखेंगे हम क्या, छः, ठीक, ओ आर लिखा है four point five, O R कितना है फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तब देखिए कोण एम कितने अंश का है, कोण एम है कितने अंश का, साठ डिग्री का है, तो यहाँ लिखिए साठ डिग्री। कोण ओ कितने अंश का, एक सौ पाँच, तो कोण ओ लिखिए कितना, एक सौ पाँच डिग्री का। और कोण आर कितना लिखा हुआ, एक सौ पाँच, तो कोण आर देखिए क्या, एक सौ पाँच डिग्री कोण आ गए। तो ये ये है रफ डायग्राम, हम इसको फिर बनाएंगे। तो मैंने आपको कहा था सबसे पहले हम जब कंस्ट्रक्शन की रचना शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं, हम सबसे पहले क्या खींचते हैं, आधार भुजा यानी कि बेस साइड खींचते हैं। और आप देख रहे हैं इस चित्र में जो हमने रफ बना रखा है उसमें बेस क्या है, इसका आधार क्या है, एमओ, और एमओ की माप कितनी है, सिक्स सेंटीमीटर। तो हम पहले क्या करेंगे, पटरी के द्वारा फिर से वही आधार खींचेंगे एमओ जिसकी माप छः सेंटीमीटर होगी। हम यहाँ पटरी को रखेंगे इस प्रकार से और जीरो से करेंगे स्टार्ट, जीरो से कहाँ तक खींचेंगे, छः सेंटीमीटर तक खींचेंगे। तो, तो देखिए ये एम ओ सिक्स सेंटीमीटर लिखा हुआ है, हमने एम ओ खींचा यहाँ पर जिसकी माप छः सेंटीमीटर है। अब आप देखिए यहाँ पे हम रफ डायग्राम में देख रहे हैं, हम जब भी कोई भुजा खींचते हैं उसको हम क्या बनाएंगे, कोण बनाएंगे। देखिए कोण एम से बनाएंगे हम साठ डिग्री का और कोण ओ बनाएंगे हम एक सौ पाँच डिग्री का। तो कोण एम साठ अंश का, कोण ओ एक सौ पाँच अंश का बनेगा। तो कोण जो एम बनेगा वो प्रकार से बनेगा, क्योंकि सभी कोण प्रकार से ही बनते हैं। और प्रकार से कोण बनाने के लिए आप जानते होंगे हम पर क्या करेंगे, साठ अंश का कोण हमने कोण बनाना जो Class- 9th में, सॉरी Class- सेवन में सिखा हुआ है और Class- सिक्स में मैंने आपको समझाया है। हम Class- सिक्स में पढ़ चुके हैं कि हम प्रकार के साथ ऐसे किस प्रकार से कोण बनाते हैं। तो जो कोण प्रकार से बनते हैं वो प्रकार से ही बनाए जाएंगे और जो कोण प्रकार से नहीं बनते हैं उसे हम क्या करेंगे, चांदे से बनाएंगे। तो यहाँ पर कोण एम साठ अंश का है। कोण एम प्रकार से बनाने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर प्रकार को रखते हैं इस तरह से कोण, बिंदु एम पे थोड़ा प्रकार को खोल करके जो क्या करेंगे इस प्रकार से चाप लगाएंगे। देखिए ये कोण हमें एम बनाना है कितने अंश का, साठ अंश का। तो उसके लिए हम इस प्रकार से प्रकार को घुमाते हैं इस प्रकार से। तो ये देखिए हमने प्रकार को घुमा दिया है। हम क्या करेंगे, इसी माप का, जिस माप से आपने ये बिंदु एम से एक चाप लगाया है, आप क्या करेंगे उसी माप को लगाएंगे कहाँ पे, यहाँ पे जहाँ पे उसने बिंदु को काट रखा है, इस एम ओ को उसने कहाँ पे काटा हुआ है, इस बिंदु पे काट रखा है। इस पे प्रकार को करके एक चाप काटेंगे हम इस प्रकार से। ये छोटा चाप हम काट देंगे इस बिंदु से, हमने चाप काटा इस प्रकार से। जो ये चाप कटेगा इस एम से इसको मिला देंगे तो ये कोण कितने अंश का होगा, साठ अंश का। तो ध्यान रहे आप एम से इस चाप को बनाएंगे। पहले मैंने प्रकार को थोड़ा सा खोल दिया, किसी माप का हम प्रकार को खोल सकते हैं, किसी भी माप का। बिंदु एम से मैंने प्रकार को क्या किया, बिंदु एम पर मैंने प्रकार को रखे, प्रकार इस प्रकार से घुमाया, एक चाप कट गया और उसी माप का चाप, प्रकार को आपको न कम करना है न ज़्यादा करना है। यहाँ पे लग करके जहाँ पर उस चाप ने इस बिंदु को काटा हुआ है, एक चाप हम का, इस, उसी माप का काटेंगे। जहाँ पे चाप कटेगा बिंदु एम से लेकर के इसके बीच के भाग को इस प्रकार से मिला देंगे और वही कोण क्या है, साठ अंश का है। तो, तो हमने एक रेखा खींच दी है बिंदु एम से लेकर के इस चाप को मिला करके। मान लीजिए ये किरण एम एक्स है। अभी अब क्या करेंगे आप देखिए ये कोण कितना गया एम साठ अंश का। देखिए हमने यहाँ लिख दिया यहाँ पे कोण क्या साठ डिग्री का। अब आप देखिए कोण ओ कितने अंश का है, एक सौ पाँच अंश का। तो कोण ओ हम बनाएंगे एक सौ पाँच अंश का। तो कोण ओ से एक सौ पाँच बनाने के लिए भी हम वही करेंगे, बिंदु ए से एक, एक किसी भी माप का चाप लगाएंगे, उसी चाप को हम क्या करेंगे यहाँ से लगाएंगे जहाँ पर चाप कटा हुआ है, जो हमने अभी बिंदु एम से क्या था वही करेंगे, एक चाप ये काटेंगे देखिए, फिर यहाँ से इस चाप से हम क्या करेंगे, फिर इस चाप से जो हमने अभी चाप काटा हुआ है इससे हम क्या करेंगे, इस चाप को काटेंगे, इस चाप को काटेंगे। अब आप क्या करेंगे यहाँ पर चाप काटेंगे इस प्रकार से, और इस बिंदु से हम क्या करेंगे, इस बिंदु से हम क्या करेंगे, एक चाप काटेंगे यहाँ, दोनों मिल जाएंगे। इस, इसको हम मिलाएंगे तो कोण कितने अंश का है, नब्बे अंश का। देखिए एक सौ पाँच अंश का कोण बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, नब्बे अंश कोण बनाना पड़ेगा। हम जब नब्बे अंश कोण बना देंगे तब जाके हम क्या करेंगे, एक सौ पाँच अंश का कोण बना पाएंगे। तो इस किरण को मिला दीजिए और वो बन जाएगा कोण एक सौ पाँच अंश का। तो हमने एक किरण को मिला दिया है, ये कोण कितने अंश का है, नब्बे अंश का। यहाँ पर कोण नब्बे अंश का है।
अब हमें करना क्या है कि इन दोनों चापों से एक तो नब्बे अंश का किरण और ये जो चाप है जिसकी माप 120 अंश है, इन दोनों के बीच से ही चाप काटेंगे और उसको मिलाएंगे तो कोण बनेगा 105 अंश का। तो हम क्या करेंगे, प्रकार से इन दोनों पॉइंट को मिलाएंगे, एक पॉइंट 120 अंश वाला और एक पॉइंट क्या 90 डिग्री वाला। इनको मिला करके हम यहाँ पर चाप काटेंगे दोनों बिंदुओं से। ये चाप काटा, उसी माप के चाप को हम काटेंगे कहाँ से, यहाँ से चाप काटेंगे। देखिए यहाँ से, यहाँ से वो चाप कटेगा, देख लीजिए वो चाप यहाँ से कटेगा, दोनों चाप एक दूसरे को काट लेंगे, इसको मिला देंगे और जब ओ से इसको मिलाएंगे तो कोण क्या हो जाएगा, 105 अंश का कोण बन जाएगा। तो, तो हमने ओ से वाई को मिला दिया और ये कोण ओ वाई ही क्या है, 105 अंश का कोण है। अब 105 अंश कोण बनाने के बाद देखेंगे कि बिंदु ओ से हमने क्या कोण बनाया, 105 अंश का कोण बनाया। और देखिए जो कोण हमने 105 अंश का बनाया, आप वहां देखेंगे वो भुजा कौन सी है, ओ आर कितनी है, 4.5 सेंटीमीटर की है। यानी हमको इस, इस किरण पे, उस ओ वाई किरण पे जो क्या करना पड़ेगा, ओ आर 4.5 सेंटीमीटर लेना पड़ेगा। तो हम फिर क्या करेंगे, प्रकार को 4.5 सेंटीमीटर खोलेंगे। तो ये प्रकार 4.5 सेंटीमीटर खोलने के बाद हमने ये चाप लगाया, यहाँ पर ये चाप 4.5 सेंटीमीटर का है। यहाँ पर लिखिए बिंदु क्या आर है और ये कितना हुआ ओ आर 4.5 सेंटीमीटर। तो यहाँ लिखिए आप क्या 4.5 क्या सेंटीमीटर लिखिए। अब देखिए फिर से जो बिंदु आर है वहां से फिर 105 कोण है और बिंदु आर से हम फिर से क्या करेंगे, इसी द्वारा जो हमने यहाँ किया उसी मेथड से हम क्या करेंगे, बिंदु आर से 105 अंश कोण बनाएंगे। तो आर से 105 अंश कोण बनाने के लिए हम सेम वही तरीका अपनाएंगे जो हमने बिंदु ओ से किया था। तो उसी मेथड से बिंदु आर से हमने फिर से 105 अंश कोण, कोण बनाया है O Z, sorry R Z. और इस आर जेड ने जो पहले वाला एम एक्स था, देखिए एम एक्स मैंने इसको ऊपर बढ़ा दिया है एम एक्स को, तो इस एम एक्स को जो है क्या कर दिया, इस आर जेड ने कहाँ पे काट दिया है, इस पॉइंट पर काट दिया है, इसका नाम हमने बिंदु ई लिख दिया है। तो यहाँ देखिए एम ओ आर ई क्या है, अभिष्ट चतुर्भुज है, यानी कि एम ओ आर ई क्या है, वो, वो क्वाड्रिलेटरल्स है जिसकी रचना हमें करनी थी। तो हमने एम ओ आर क्वाड्रिलेटरल्स की रचना की। हम क्या करेंगे, इसकी रचना को स्टेप वाइज लिखेंगे। आर ई क्वाड्रिलेटरल्स बनने के बाद आप रचना लिखेंगे। रचना में आप लिखेंगे स्टेप वाइज लिखेंगे। Construction number 1, first we draw line segment M O of 6 centimetre. First draw a line segment M O और six of 6 centimetre. From point M draw a line, draw a ray M X. From point M draw a ray M X of 60 degree. अगला point, from point O draw a ray O I of, uh, 105 degree. Next point, uh, take O R of 4.5 centimeter on the ray O I. Next point, from point R draw a ray R Z. From point R draw a ray R Z of 105 degree whose cuts, uh, to ray M X on the point at the point E. M O R A is a quadrilaterals. तो आप इस प्रकार से रचना लेकर के इसको पूरा करेंगे। अब नेक्स्ट डे में आपको जो है क्वेश्चन नंबर 2 और 3 जो भी इसके बाद क्वेश्चन है मैं उनको कराऊंगा। आज आपको रचना लिख करके पहले चित्र बना करके रचना पूरी लिखनी है और अगले दिन प्रश्न नंबर 2 और 3 कराऊंगा। तब तक के लिए गुड बाय।